हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Dr AP Singh है। मैं यहाँ Mukat Hospital सेक्टर 34 में orthopedics का इंचार्ज हूँ। मैं पिछले 23 या 23 साल से यहाँ Mukat Hospital के साथ एसोसिएटेड हूँ और पिछले 33 इयर्स का मेरे को orthopedics का एक्सपीरियंस है। हमारा जो ये हॉस्पिटल है ये joint replacement के लिए फेमस है और दोनों total knee replacement और टोटल hip replacement यानी घुटने की और चूल्हे की सर्जरी रिप्लेसमेंट यहाँ की जाती है। आज मैं बात खासकर घुटने की या knee replacement के बारे में करूँगा। जो knee replacement सर्जरी हम करते हैं वो ज़्यादातर 55 से लेकर 85 साल के लोगों की 55 से 85 तक की जाती है और उसका मेन इंडिकेशन जो है दर्द होना, ना चल पाना और घुटने का टेढ़ापन होना। जो लोग बहुत कम चल पाते हैं दर्द के कारण, उनको इस सर्जरी से सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है। जिनको रात को दर्द के कारण नींद नहीं आती, वो लोग भी इस सर्जरी से बहुत बेनिफिट करते हैं। Mukat Hospital में सर्जरी करने से पहले हम पेशेंट के सारे टेस्ट करते हैं, जिसके अंदर ब्लड टेस्ट, एक्सरेज और हार्ट टेस्ट भी होता है। उन्हीं पेशेंट्स की सर्जरी की जाती है जो मेडिकली फिट होते हैं और जिनको ज़रूरत होती है। एक स्मॉल परसेंटेज पेशेंट वो होते हैं जिन्हें सर्जरी की ज़रूरत नहीं है, उनको हम मेडिसिन दे के और एक्सरसाइजेज बता के घर भेज देते हैं और फिर फॉलो अप पे बुलाते हैं। लोगों के मन में कई सवाल होते हैं इस सर्जरी के बारे में। ये सर्जरी लगभग एक से लेके सवा घंटे तक चलती है। यहाँ पे लेटेस्ट टेक्निक्स सर्जरी की यूज़ की जाती हैं और हम सिर्फ इम्पोर्टेड या बाहर वाले जो जॉइंट्स हैं अच्छे वही यूज़ करते हैं। सर्जरी के बाद पेशेंट को लगभग तीन या चार दिन हॉस्पिटल में रखा जाता है। जो सबसे ज़रूरी बात है कि सर्जरी सुबह होती है तो हम शाम को पेशेंट को खड़ा कर देते हैं और नेक्स्ट डे ही उनको चला देते हैं। सर्जरी के एक जो मुख्य कारण है होने का वो है ओबेसिटी या मोटापा। जिन लोगों का ओवरवेट होता है उनमें ये सर्जरी ज़्यादा होती है। सर्जरी के बाद जो स्टिचेस होते हैं डिस्चार्ज के 12 या 14 दिन के बाद जो टांके होते हैं या सूचर्स हम बोलते हैं उन्हें निकाल दिया जाता है। पेशेंट को हम वॉकर के साथ लगभग दो से तीन हफ्ते चलाते हैं, उसके बाद वो स्टिक लेके चल सकते हैं।
छः हफ्ते से लेके तीन महीने तक अपनी उम्र के हिसाब से, जो लोग साठ साल के हैं सोचिए, वो छः हफ्ते में पौड़ी भी चढ़ सकते हैं, कार भी चला सकते हैं और जो भी उनकी day to day daily activity है वो कर सकते हैं। जिनकी उम्र थोड़ी ज़्यादा होती है, जैसे अस्सी साल है, बयासी साल है, उनको थोड़ा दो से तीन महीने लगते हैं। इस सर्जरी से एक तो पेन ख़त्म हो जाता है और दूसरा जो आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो बहुत इम्प्रूव हो जाती है। एक बात जो सभी पेशेंट के मन में आती है कि ये सर्जरी कितनी सक्सेसफुल है। जो total knee replacement है, ये जो सब सर्जरीज हम कॉमन देखते हैं दूसरे में भी, जनरल सर्जरी में भी, उसके मुकाबले बहुत कामयाब सर्जरी है। इसका सक्सेस रेट 98 से लेके 99 परसेंट है। एक परसेंट केसेस में कह लो सौ में से एक मरीज़ को कॉम्प्लिकेशन या प्रॉब्लम साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं। सबसे जो कॉमन कॉम्प्लिकेशन आती है वो होती है इन्फेक्शन। फिर उसके लिए हमको पेशेंट का ट्रीटमेंट जारी रखना पड़ता है। इस सर्जरी के साथ पेशेंट का दर्द तो दूर होता ही है, उनकी टांग जो टेढ़ी होती है वो भी सीधी हो जाती है और 98 से 99 परसेंट पेशेंट इस सर्जरी से, सर्जरी के बाद बहुत सेटिस्फाइड और खुश होते हैं। सर्जरी के बाद भी हमारी टीम जो फिजियोथेरेपिस्ट है, डाइटिशियन है, सर्जन है, वो सब इन टच रहते हैं पेशेंट के साथ। अगर आपको घुटने की कोई भी दिक्कत है, आप हमारे हॉस्पिटल पे कॉल कर सकते हैं और हमारे से कोई भी सवाल आके मिल भी सकते हैं और टेलीफोन पे भी बात कर सकते हैं। धन्यवाद। Thank you.